हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम शमाइल है, आप लोग देख रहे हैं आई टेक न्यूज़। स्टार्ट आज की वीडियो। आज मैं करूंगा फास्ट चार्जिंग टेक हमारे Redmi Note 11 का। अब यहाँ पर आपको 33 वाट की फास्ट चार्जिंग मिलती है, 5000 mAh की Battery है। लेट्स सी देखते हैं कि ये फ़ोन कितनी देर में चार्ज करता है। अब प्रीवियसली हमने देखा है जो 33 वाट के फ़ोन्स होते हैं वो कुछ अराउंड कुछ है ना 5000 mAh Battery को चार्ज करने में एक घंटा 20 मिनट या एक घंटा 30 मिनट में कर देते हैं। लेट्स सी देखते हैं कि Xiaomi जो है वो आ, कितने टाइम में फुल चार्ज होता है हमारे Redmi Note 11। बात करूँ चार्जर की तो बॉक्स में ही आपको आउट ऑफ द बॉक्स है 33 वाट का चार्जर मिलता है और यहाँ पर बड़ा बड़ा सा मेंशन है 33 वाट। लेट्स सी यहाँ पर हम इसको प्लग इन कर लेते हैं और देखते हैं कि भाई ये फ़ोन कितनी देर में फुल चार्ज होता है। और यहाँ पर हम इसको लगा देते हैं चार्ज पे, हाँ, और अब हम यहाँ पर स्टॉप वॉच भी ऑन कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर स्टार्ट कर देते हैं हम। अब मिलते हैं आपसे आधे घंटे बाद, देखते हैं कि भाई आधे घंटे में फ़ोन कितना चार्ज होता है। और मैं ऑन करके चार्ज कर रहा हूँ, मैं इसको भी ऑन कर देता हूँ, ठीक है, ताकि ज़्यादातर लोग ऑन करके चार्ज करते हैं तो पता लग जाए कि भाई ऑन होके फ़ोन कितना चार्ज होता है। अब मिलते हैं आधे घंटे बाद। सो दोस्तों, पूरे आधा घंटा हो गया है हमारे Redmi Note 11 को चार्ज होते हुए। बात करूँ यहाँ पर तो ये फ़ोन अभी हुआ है कुछ 51% चार्ज हो चुका है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 51% चार्ज हो चुका है, यहाँ पर लिखा हुआ है 51% चार्ज हो चुका है ये। तो मतलब आधे घंटे में ये, ये फ़ोन को आधे घंटा आधा तो चार्ज कर लेगा, मतलब हाफ तो चार्ज हो जाएगा। लेट्स सी जो लास्ट का 50% है वो कितना टाइम लगाता है ये फ़ोन चार्ज करने में। वैसे अब तक काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्ज हो रहा है। अब मिलते हैं एक घंटे, आधे और घंटे बाद, एक घंटे बाद टोटल देखते हैं कि ये फ़ोन एक घंटे में कितना चार्ज होता है। सो, दोस्तों ऑलमोस्ट एक घंटा हो चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और एक घंटे में ये फ़ोन कुछ 93% चार्ज हो चुका है। आप देख सकते हैं 93% हमारा Redmi Note 11 चार्ज हो चुका है। अब सिर्फ 7% रहता है, देखते हैं कि 7% कितना टाइम लगता है चार्ज होने में। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्ज हो भाई, टू बी ऑनेस्ट सिर्फ एक घंटे में इसने ऑलमोस्ट यहाँ पर 93% चार्ज कर दिया, जो कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। लेट्स सी देखते हैं कि और कितना टाइम लगाता है ये 100% चार्ज होने में। सो, दोस्तों फाइनली हमारा जो Redmi Note 11 है फुल चार्ज हो चुका है। देख सकते हैं कि यहाँ पर ये फ़ोन 100% चार्ज हो चुका है। मैं दोबारा दिखा देता हूँ, देखते हैं चार्ज लिखा हुआ आ गया है, 100% चार्ज हो चुका है। तो भाई काफ़ी ज़्यादा जल्दी चार्ज किया इसने, टू बी ऑनेस्ट। यहाँ पर जो है मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना ज़्यादा जो है ना वो जल्दी चार्ज करेगा।
सिर्फ़ और सिर्फ एक घंटा सात मिनट में ये इसने फुल चार्ज कर लिया, जो कि बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। और भाई वन ऑफ़ द बेस्ट जो है थर्टी थ्री वाट की चार्जिंग मुझे यहाँ पर मिली है। और इससे पहले हमने देखा है कि thirty three watt five thousand M H battery के जो फ़ोन थे वो अराउंड कुछ एक घंटा बीस मिनट या एक घंटा तीस मिनट भी ले लेते थे। कुछ फ़ोन तो जो है वो पौने दो घंटे तक में भी फुल चार्ज होते हैं थर्टी थ्री वाट से भी। तो भाई हाँ, यहाँ पर जो थर्टी थ्री वाट को ऑप्टिमाइजेशन है काफ़ी ज़्यादा अच्छी की है Xiaomi ने। और I think जो न्यू प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन सिक्स एटी उसको अच्छे से यूज़ किया है यहाँ पर Xiaomi ने, जिसकी वजह से जो हमारा Redmi Note 11 है वो सिर्फ और सिर्फ एक घंटा सात मिनट में फुल चार्ज हो गया। मतलब भाई इस फ़ोन के लिए बंदा कह सकता है कि अगर आपको कहीं एमरजेंसी में जाना हो और आपका फ़ोन चार्ज ना हो तो आपको जस्ट सिर्फ और सिर्फ आधा घंटा चाहिए। आधे घंटे में ये फ़ोन आपका आधा जो है ना हाफ चार्ज कर लेगा। और अगर आपका एक घंटा है तो एक घंटे में आपका फ़ोन भाई फुल चार्ज हो जाएगा। और इसका Battery बैकअप भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ये मुझे ऑन स्क्रीन टाइम कुछ आठ घंटे या साढ़े आठ घंटे तक दे देता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। मतलब इतनी फास्ट चार्जिंग के बाद भी ये फ़ोन फुल जो है ना वो आपको टाइम देता है, जो कि फाइव थाउजेंड एम एच Battery में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो ओवरऑल मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हूँ इसकी फ़ास्ट चार्जिंग से। ये वन ऑफ़ द बेस्ट जो है फ़ास्ट चार्जिंग मैं कहूँगा, क्योंकि यहाँ पर आपको जो टाइम है बहुत ही ज़्यादा मिला। और सबसे अच्छी बात इस फ़ोन की ये कि ये एंड में मतलब जैसे कि ना ज़्यादातर फ़ोन है ना नाइन्टी परसेंट करने के बाद है ना स्लो हो जाते हैं, तो ये नाइन्टी परसेंट करने के बाद भी स्लो नहीं हुआ, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। तो ओवरऑल भाई मैं ये फ़ोन फास्ट चार्जिंग वाले को तो लाजमी रिकमेंड करूँगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्जिंग जाते हैं। तो भाई ये one of the best phone है फास्ट चार्जिंग के रिगार्डिंग। कैसी लगी आज की वीडियो? वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.